छात्रों, ये जो पेपर आप देख रहे हैं ये trimasikpariksha 2023-24 का पेपर है, लेकिन ये पुराना पेपर हमारे बहुत काम का है क्योंकि इसमें से सात और आठ ऐसे प्रश्न हैं जो कि इस बार भी आने वाले हैं आपके Hindi trimasik paper में। इसलिए आप इस पूरी वीडियो को ध्यान से देखना। मैं आपको ऑब्जेक्टिव प्रश्नों के आंसर तो बताने ही वाला हूं, साथ में वो आपको बताऊंगा कि वो कौन से सात और आठ प्रश्न हैं जो कि इस बार इस पेपर में से आने वाले हैं। तो चलिए हम वीडियो को आगे बढ़ाते हैं, लेकिन इससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो जल्दी से लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर अवश्य प्रेस कर लेना। यहाँ पर सबसे पहले आप देखोगे तो सबसे पहले यहाँ पर सही विकल्प दिए गए हैं। हम एक एक प्रश्न का आंसर जान लेते हैं, इसके बाद में हम आगे उन सात आठ प्रश्नों की बात करेंगे जो कि इस बार भी आने वाले हैं। तो सबसे पहला है यहाँ पर आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने हिंदी पद्य साहित्य को विभाजित किया। तो कितने भागों में विभाजित किया? यहाँ पर आपको चार ऑप्शन देखने को मिलेंगे, तीन कालों में, चार कालों में, सात कालों में या फिर आठ कालों में। तो इसका राइट आंसर है चार कालों में विभाजित किया गया है। तो इसका राइट आंसर क्या है? चार कालों में। इसके बाद में, इसके बाद में है, इसके बाद में दूसरा प्रश्न है हमारा, दूसरा कौन सा है यहाँ पर देख लेते हैं, इसको थोड़ा सा जूम करते हैं जिससे बड़ा आपको अच्छे से दिखे। तो यहाँ पर दूसरा है इसका परसु का अर्थ होता है। तो परसु का अर्थ वो क्या होता है बताइए? परशुराम भगवान पर जो अस्त्र रहता है वो उसका ए, क्या है? तो यहाँ पर उसके बारे में पूछा है। परशु का अर्थ होता है तो क्या होता है? पत्थर होता है, बाण होता है या फरसा होता है या फिर धनुष। तो आज जाहिर सी बात है आप सभी जानते होंगे फरसा इसका सही आंसर है। इसके बाद में विभानुभाव व्यभिचारी संयोगादृश निष्पात निष्पात ये परिभाषा है। तो ये परिभाषा जो है वो किसकी है? आचार्य विश्वनाथ की है या फिर मम्मटी की है या फिर पंडित जगन्नाथ की है या फिर भरत मुनि जी की है। तो यहाँ पर इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर द वाला, यानी कि भरत मुनि की। ये जो परिभाषा है ये किसकी है? भरत मुनि की है। तो यहाँ पर अगर आप भरत मुनि करोगे तो यहाँ पर आपका राइट आंसर है। इसके बाद में पांच चौथा वाला है। इसके बाद में अंतिम बार अंतिम बार हलदार साहब ने हलदार साहब ने नेताजी की मूर्ति पर कौन सा चश्मा लगा देखा था? तो यहाँ पर कौन सा चश्मा लगा देखा था? तो यहाँ पर प्लास्टिक का, स्टील का या फिर सरकंडे का या फिर संगर संगमरमर का। तो यहाँ पर इसका जो राइट आंसर है वह है सरकंडे का। अगर आप ये करके आते हो तो आपका राइट आंसर है बिल्कुल। इसके बाद में चलते हैं हम, इसके बाद में हमारा अगला प्रश्न है पांचवा, जिन मूल शब्दों से मिलकर समास बना है उनसे पहले पद को कहते हैं। क्या कहते हैं उनसे पहले पद को? पूर्वा पद कहते हैं या फिर पूर्व पद कहते हैं, उत्तर पद कहते हैं या फिर मध्य पद कहते हैं। तो जल्दी से बताइए इसका राइट आंसर क्या है। इसका जो राइट आंसर है वो है पूर्व पद। यहाँ पर कौन सा है? पूर्व पद इसका सही आंसर है। इसके बाद में चलते हैं, अगला प्रश्न देख लेते हैं, माता का आंचल पाठ के आधार पर मकई के खेत में झुंड चर रहा था, तो किसका झुंड चर रहा था? बकरियों का, भैंसों का, या फिर भेड़ों का, या फिर चिड़ियों का? तो इसका राइट आंसर है दवाला, चिड़ियों का झुंड जो है वो चर रहा था। तो इस प्रकार से हमने छह प्रश्नों के आंसर आपको बता दिए हैं। और अब हम देख लेते हैं रेगिस्तान, क्योंकि इनमें से भी प्रश्न पूछे जा सकते हैं, लेकिन इसके अलावा हम छह और सात प्रश्न आपको, सात और आठ प्रश्न आपको ऐसे बताने वाले हैं जो कि आने ही वाले हैं। और इसके बाद में दूसरा यहाँ पर आप देख पाओगे रेगिस्तानों की पूर्ति कीजिए। तुलसीदास ने रामचरित मानस, रामचरित मानस की जो रचना की है वो किस भाषा में की है? वो की है अवधी भाषा में। तो इसमें आपको क्या भरना है? अवधी भाषा आपको भरना है, ठीक है। और इसके बाद में दूसरा है हमारा, दूसरा कौन सा है? आश्रय की बाह्य शारीरिक चेष्टाओं को कहते हैं। तो क्या कहते हैं? अनुभाव कहते हैं। इसमें क्या भरना है? अनुभाव भरना है। अनुभाव कुछ इस प्रकार से आपको लिख देना है। इसके बाद में हम देख लेते हैं अगला प्रश्न। अगला है तीसरा वाला। तीसरा है, तीसरा है विस्तृत, विस्तृत कलेवर वाले काव्य को कहते हैं। इसमें क्या भरेंगे? इसमें महाकाव्य आएगा, इसमें महाकाव्य आपको भर देना है, कुछ इस प्रकार से आपको भर देना है। और इसके बाद में है नेक्स्ट क्वेश्चन है चौथा वाला, दिल्ली चलो का जो नारा है वो किसने दिया था? तो दिल्ली चलो का जो नारा है वो किसने दिया था? सुभाष चंद्र बोस ने दिया था। तो यहाँ पर आपको सुभाष चंद्र बोस आपको लिख देना है, कुछ इस प्रकार से आपको लिख देना है सुभाष चंद्र बोस। इसके बाद में हम अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न जो है वो पांचवे के बाद में छठवां है, सॉरी पांचवा प्रश्न हमने अभी नहीं बताया, तो पांचवा प्रश्न है वाक्य से किसी क्रिया के करने या होने की सामान्य सूचना मिलती है। तो इसमें आपको क्या भरना है? इसमें आपको भरना है विधानवाचक वाक्य। तो इसमें क्या भरना, क्या भराएगा? विधानवाचक वाक्य से किसी क्रिया के करने या होने की संभावना सामान्य सूचना मिलती है। तो यहाँ पर विधानवाचक आपको भरना है। कैसे लिखोगे विधानवाचक? कुछ इस प्रकार से आपको लिख देना, विधानवाचक इस प्रकार से आपको लिखना है। इसके बाद में हम लास्ट वाला देख लेते हैं। लास्ट जो कि हमारा है छठवा, भोलानाथ और उसके साथी अमोले को घिसकर बनाते थे। क्या बनाते थे? सहनाई बनाते थे। तो यहाँ पर इसमें क्या भराएगा? सहनाई भरा, सहनाई इसमें भराएगा। तो इस प्रकार से आपको सभी प्रश्नों के आंसर यहाँ पर कुछ इस प्रकार से कर लेने हैं। और बाकी के जो ऑब्जेक्टिव प्रश्न यहाँ पर आप देख रहे हैं, सत्य और असत्य, सत्य और असत्य सही जोड़ी जो भी हैं, इनके आंसर आपको कहाँ मिलेंगे और एक शब्द और एक वाक्य में ये हमने वेबसाइट पर अपलोड कर रखे हैं, तो वहां से आप देख लेना। कैसे देखोगे वो हम लास्ट में बताएंगे, लेकिन सबसे पहले हम, हम वो जान लेते हैं कि इस बार जो प्रश्न आने वाले हैं, लगभग सात से आठ ऐसे प्रश्न आपको बताने वाला हूं कि जो कि इस बार भी आने वाले हैं। तो सबसे पहले आप देखोगे रीतिकाल की दो विशेषताएं लिखी। रीतिकाल की विशेषताओं को आपको पढ़ लेना, इसमें से क्वेश्चन आने ही वाला है। इसके बाद में है, इसके बाद में सूरदास तुलसीदास की काव्यगत विशेषताएं, यानी कि सूरदास और तुलसीदास की आपको रचनाएं, भावपक्ष, कला पक्ष और साहित्य में स्थान, ये तीनों टॉपिक को आपको अच्छे से कर लेना है जो कि ये आने ही वाले हैं। इसके बाद में आठवां प्रश्न में कृष्ण के प्रति अपने अनन्य प्रेम को गोपियों ने किस प्रकार अभिव्यक्त किया, इसका, इसका कह नहीं सकते। यहाँ पर हमारे दो प्रश्न हो गए। और इसके बाद में हम देख लेते हैं, थोड़ा सा और नीचे आना है आपको। यहाँ पर प्रबंध काव्य किसे कहते हैं, प्रबंध काव्य के भेद लिखिए, ये हमारे तीन प्रश्न हो चुके हैं। और इसके बाद में थोड़ा सा और नीचे आना है, ग्यारहवा वाला, महाकाव्य और खंड काव्य में अंतर लिखिए, ये भी आपका आने ही वाला है। इस प्रकार से हमारे जो चार हैं वो कंप्लीट हो गए। और रिपोर्ताज किसे कहते हैं, किसी एक रिपोर्ताज का नाम उसके लेखक सहित लिखिए। और इसके बाद में जीवनी और आत्मकथा में कोई दो अंतर लिखिए। इसके बाद में है, इसके बाद में आपको एक क्या लिखने को आएगा, यहाँ पर आप देख रहे हैं स्वयं प्रकाश तथा राम वृक्ष बेनीपुर की बेनीपुरी की साहित्यिक विशेषताएं निम्नलिखित बिंदुओं के आधार पर लिखना है। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, राम वृक्ष बेनीपुरी को आपको पढ़ लेना है, इसकी रचनाएं आपको कर लेना है और भाषा शैली आपको कर लेना है। और इसके बाद में इसके बाद में थोड़ा सा और आपको नीचे आना है। इस प्रकार से हमारे चार पांच क्वेश्चन हो चुके हैं और थोड़ा सा और नीचे आओगे तो यहाँ पर और क्वेश्चन दिए गए हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट हैं, आने वाले हैं। महाकाव्य खंडकाव्य में अंतर हो ही गया है ये हमारा। इसके बाद में जीवनी और आत्मकथा में अंतर, और इसके बाद में हमारा इसके बाद में थोड़ा सा और नीचे आना और यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कैप्टन बार बार मूर्ति पर चश्मा क्यों लगा देता था, ये वाला। और इसके बाद में इसके बाद में आपको थोड़ा सा और नीचे स्क्रॉल करना है, थोड़ा सा और नीचे स्क्रॉल करना है। यहाँ पर आप देख रहे होगे, यहाँ पर भोलानाथ भोलानाथ अपने साथियों को देखकर सिसकना क्यों भूल जाता है, ये वाला बहुत इंपॉर्टेंट है। और इसके बाद में आपको थोड़ा सा और नीचे स्क्रॉल करना है, नीचे स्क्रॉल करते जाना है। यहाँ पर आप देख पाओगे, यहाँ पर आपको गद्यांश पद्यांश देखने को मिलेंगे। और यहाँ पर थोड़ा सा और नीचे आओगे तो बहुत सारे स्टूडेंट हमें प्रश्न पूछ रहे थे कि कौन सी एप्लीकेशन याद करें, तो आपको ध्वनि विस्तारक यंत्रों पर रोक लगाने हेतु ये करना है। इसके बाद में आपको एक लेटर याद कर लेना, कोई सा भी लेटर याद कर सकते हैं, जैसे कि यहाँ पर इसमें पूछा है समय के सदुपयोग और परिश्रम पर बल देते हुए अपने छोटे भाई को पत्र लिखिए। तो इसके अलावा ये वाला आने की ज़्यादा चांस है कि त्रैमासिक परीक्षा की तैयारी करने के लिए अपने भाई को या पिताजी को पत्र लिखिए, तो इस संबंध में ये लेटर आने की संभावना है वार्षिक। और इसके अलावा ध्वनि विस्तारक वाला कर लेना है और टीसी वाला कर लेना है। टीसी वाले और ध्वनि विस्तारक दोनों में से एक जरूर आने वाला है। और निबंध की बात करें तो निबंध कौन सा आने वाला है इस बार, तो यहाँ पर विद्यार्थी जीवन वाला आएगा, प्रदूषण वाला आएगा और इसके इसके अलावा अनुशासन वाला भी आपको देखने को मिलेगा और विज्ञान का चमत्कार भी आपको देखने को मिलेगा। तो इस प्रकार से ये तीन चार निबंध जो आपको देखने को मिलेंगे, इसमें से आप कौन सा निबंध आप कर सकते हैं। तो यहाँ पर शिक्षा के क्षेत्र में इंटरनेट की उपयोगिता, ये वाला कर लीजिए आप, और प्रदूषण वाला कर लीजिए, ये दोनों निबंध आप कर लीजिए, दोनों में से एक आपको जरूर देखने को मिल जाएगा। और इसके बाद में हम आगे देख लेते हैं, एक आध क्वेश्चन और छूट गया हो तो वो भी मैं आपको बता देता हूँ। और आपको यहाँ पर रस के उदाहरण, जैसे कि हास्य रस इसमें आया है तो हास्य नहीं तो क्रोध रस, क्रोध रस और वीर रस की उदाहरण भी आपको कर लेना है। क्रोध और वीर रस आने की संभावना है उदाहरण सहित। और इसके बाद में चौपाई छंद भी आपको कंप्लीट कर लेना है। चौपाई छंद के उदाहरण सहित आपको प्रश्न आ सकता है, चौपाई छंद वाला आपको कंप्लीट कर लेना है। तो इस प्रकार से ये सात आठ प्रश्न अगर आप कर लेते हैं तो जो कि आपके सात आठ प्रश्न ये इस बार भी हिंदी के पेपर में आने आपको देखने को मिलेंगे। तो जल्दी से याद कर लीजिएगा, आपके पास टाइम नहीं है। और, और कोई भी आपका डाउट है तो वो हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताएं। और जो आपका बाकी के ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन है और ये जो पेपर है पिछले साल का, इसकी पीडीएफ अगर आप डाउनलोड करना चाहते हैं तो study grow dot com website पर जाइए, वहां से इसकी पीडीएफ डाउनलोड कर लीजिए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching this video.